अरे महाराज भागिए, भूकंप का झटका आया है। बदहवासी से भागते हुए लड़के ने कमरे का दरवाजा जोर से खटखटाया, खट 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 खट। अबे साला कौन है इतनी रात में? कमरे के अंदर से नींद में डूबी हुई अलसाई सी आवाज आई और दरवाजा खुल गया। महाराज भूकंप का झटका आया है, जल्दी चलिए। क्या भूकंप का झटका? मैं तो समझ रहा था कि आज नशा ज्यादा हो गया है, इसलिए पलंग और दीवारें हिलती दिखाई दे रही हैं। भागो भागो। वह उठने की कोशिश में अपने टेबल से टकरा जाता है, फटाक। यह हरामखोर टेबल कई बार चोट मार चुकी है। क्या कमरे हैं, दड़बे हैं सब दड़बे। और किराया तो देखो, गालियां बहुत देते हो महाराज, तेरी क्यों फट रही है भोसड़ी के, चल भाग। दोनों भाग पड़ते हैं। धीरे धीरे वातावरण में सीढ़ियों से उतरने की ठप ठप की आवाजें सुनाई देने लगती है। हर कोई सीढ़ियों से नीचे की ओर भाग रहा है। जो लोग नीचे सकरी गलियों में पहुंच चुके हैं वे कॉलोनी से बाहर मुख्य सड़क की ओर सरपट दौड़ लगा रहे हैं। कोई कमरे के दरवाजे पर ताला लगाकर भाग रहा है, कोई पैरों में चप्पलें पहनने की कोशिश करते करते बस एक ही चप्पल पहन के भाग पड़ा है। किसी का पर्स छूटा है तो किसी का मोबाइल। सभी अपनी अपनी जान बचाने की कोशिशों में लगे हैं। छोटे छोटे दड़बे एक एक करके खाली होते जा रहे हैं। अब यह अलग बात है कि यहां इन्हीं दड़बों को रूम कहा जाता है। जो जैसा है, जैसे स्थिति में है, बस वैसे ही भाग पड़ा है। अबे उठ, जल्दी कर, मोबाइल और पर्स तो ले लूं यार। हाँ हाँ, पर्स जरूर ले लेना, मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है। अबे मेरे पास कौन सा खजाना है, बस 40 रुपए ही हैं, चल भाग। कमरों के बीच और सीढ़ियों पर भी जगह इतनी कम है कि कुछ लोग तो आपस में ही टकरा गए हैं। तब मृत्यु का भय भी अधरों पर मुस्कान का रूप ले लेता है। महाराज आराम से। कोई अपने कमरे के सामने कॉरिडोर में बेतरतीब बिखरे कचरे से ही उलझ गया है। भागते हुए दूसरे लोग यह मौका तक हाथ से जाने देना नहीं चाहते, भागते हुए भी खिलखिलाते जा रहे हैं। अपनी अपनी चिंता के साथ दूसरों की फिक्र भी है। सोए हुए उठाए जा रहे हैं। अबे उठ त्रिपाठी उठ, वरना साले सोता ही रह जाएगा। त्रिपाठी जी बिजली की तेजी से उठे और यह जा वह जा, अर्थात ओलंपिक के किसी मेडलिस्ट की गति से भाग पड़े।
नशे में धुत सोए हुए को उठाकर भागने के लिए मजबूर किया जा रहा है। वातावरण में एक अजीब सी बदहवासी है। हर कोई सीढ़ियों पर सरपट दौड़ लगा रहा है। ऐसे भाग दौड़ के अवसरों पर दो प्रकार के लोगों को यहां मिल्खा सिंह की उपाधि दे दी जाती है। पहला प्रकार वे लोग हैं जो प्राय आधे अधूरे कपड़ों में ही भाग पड़ते हैं। ये वैसे लोग होते हैं जिन्हें इस जगह का या तो अनुभव नहीं है या कम अनुभव है। कोई टॉवेल में है तो कोई बनियान पहने ही दौड़ दिया है। ऐसे जाबाज अनुभवहीन लोग यहां तुरंत ही मिल्खा सिंह का खिताब पा जाते हैं। कुछ बहादुर लोग ऐसे भी होते हैं जो भागने में गजब की तेजी दिखा जाते हैं और हमेशा के लिए मिल्खा सिंह की उपाधि पा जाते हैं, जैसे बद्री प्रसाद। आजकल वे बद्री मिल्खा सिंह प्रसाद के नाम से जाने जाते हैं। बेचारे बद्री जी एक बार मित्र गजेंद्र के साथ सोए हुए थे। गजेंद्र कुछ कुछ जाग रहा था। गजेंद्र ने अचानक भूकंप का झटका महसूस किया और चिल्लाने लगा, भूकंप भूकंप। और बद्री भाई जैसे हवा से बातें करने लगे। गजेंद्र तो संभल भी नहीं पाया, जबकि बद्री भाई पलक झपकते ही छत पर जा पहुंचे। तब से लोग बद्री जी को मिल्खा सिंह के नाम से जानते हैं। भूकंप की उस घटना के बाद बेचारे बद्री अपना वास्तविक नाम ही खो बैठे। वो अपने इस कुकृत्य को लेकर आज तक पछता रहे हैं, क्योंकि वे तभी से पूरी कॉलोनी के लिए उपहास का विषय है। दरअसल बद्री भाई यह बात भूल गए थे, यहां तेज भागने की मनाही है। तेज नहीं भाग सकते, धीरे धीरे भागकर जान बचा सकते हो तो बचा लो। दरअसल तेज भागना कॉलोनी के नियमों के विरुद्ध है। थोड़े जोश में आकर अगर कोई दो चार कदम दौड़ने की कोशिश करे भी तो सामने कोई ना कोई दीवार, कोई बिल्डिंग, किसी का घर, कोई दुकान या कुछ भी आ सकता है। अगर ज्यादा जोश में 10-12 कदम दौड़ गए तो भाई साहब गली ही खत्म हो जाएगी। इसलिए तेज भागने का रिवाज यहां नहीं है। जान है तो जहान है वाली बात सच है, पर सारा नियम कानून भी कुछ होता है, है कि नहीं? हाँ, बिना तेज भागे भी आप मेडल जीत सकते हैं। बारिश के दिनों में कॉलोनी के अंदर के किसी कमरे से पैरों में कीचड़ लगाए बिना रोड तक आ जाएं, बस। यह भी एक चमत्कारी व हिम्मत वाला काम है। इसलिए यहां कयामत का दिन वह माना जाता है जबकि भूकंप का झटका भी आए और उसी दिन बारिश भी हुई हो।
सीढ़ियों पे दौड़ते चौबे जी का पैर अचानक फिसल गया। वे धड़ धड़ की तेज आवाज के साथ गिरने लगे। फिसलते फिसलते चौबे जी 3-4 सीढ़ियां उतर गए। उनके पीछे दौड़ लगाते दो अन्य लड़कों के चेहरे का रंग उतर गया। अरे महाराज, अकबका कह रहे हो? का भूकंप से पहले मरिएगा? चलो यार, उठाते हैं इनको। मगर यह क्या, चौबे जी पलक झपकते उठे और लंगड़ाते हुए ही दौड़ लगा गए, जैसे उन्होंने कुछ सुना ही ना हो। पैर में चोट होते हुए भी उनकी गति अन्य लोगों से कहीं ज्यादा थी। नीचे गली में पहुंचने पर सामने वाली बिल्डिंग से उनके 3-4 मित्र भी गली में आ चुके थे। अरे चौबे जी के पैर में क्या हो गया है? पर चौबे जी को जैसे दीन दुनिया से कोई मतलब ही नहीं। वे चुपचाप लंगड़ाते हुए तेजी से आगे निकल गए। इस भोसड़ी वाले का यही रहता है, हमेशा ऐसा ही भागता है। इस बार तो पैर तोड़ा है, पिछली बार इसने अपने दांत तोड़ लिए थे। कॉलोनी का स्थायी मिल्खा सिंह है। भागते कदमों के साथ साथ उनके खिलखिलाने की ध्वनि भी मिल गई। उपलब्ध सीमाओं में सभी की कोशिश है कि जल्द से जल्द कॉलोनी के सामने वाली सड़क तक पहुंचा जाए। छोटी छोटी गलियां हैं, गलियों में एक दूसरे से टकराते हुए लोग दौड़ लगाए जा रहे हैं। कॉलोनी का एक धारी वाला कुत्ता बहुत ही हरामी है। वह कॉलोनी से बाहर इंसानों से भी तेज दौड़ लगाता है। भूकंप का अनुमान होते ही सिर पर पांव रखकर सबसे आगे निकल जाना चाहता है। कॉलोनी के मुख्य गेट से थोड़ा पहले खाटू दादा भागे जा रहे हैं। धारी वाला कुत्ता आकर उनके पैरों से जोर से टकरा गया और चिल्लाने लगा। खाटू दादा भी लगभग गिर पड़े। बड़ी मुश्किल से उन्होंने खुद को बचाया। एक पल को उनकी नजरें कुत्ते से मिली। कुत्ता फिर उठा और उनको जोर से धक्का मारकर बाहर की ओर दौड़ गया। खाटू दादा मुस्कुराते हुए कह उठे, इस गधे चंद को सबसे पहले जान बचानी है। फिर वे भी कुत्ते के पीछे दौड़ पड़े। देखते ही देखते ही कॉलोनी के सामने वाली सड़क पर लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है। कुछ अनुभवी व धीर गंभीर लोग ऐसे भी हैं जो यहाँ की इस परंपरा के आदी हो चुके हैं। उन्होंने इस सिद्धांत को जैसे जीवन में उतार लिया है कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। वे चुपचाप अपने अपने बिस्तरों पे पड़े रहते हैं। बहादुर इतने कि उन्होंने भागने के चक्कर में अपनी नींद खराब नहीं की है। वे परम मोक्ष की ओर चल चुके हैं, माया मोह से परे हो चुके हैं। जिंदगी और मौत तो ऊपर वाले के हाथ में है। वे यह मान चुके हैं कि यदि मौत है तो कोई बचा नहीं सकता और यदि नहीं है तो कोई मार नहीं सकता।
5-10 मिनट के बाद ही सामने वाली सड़क चहल पहल से भर चुकी है। हर जगह लोग खड़े हुए हैं। रात के 2 बज रहे हैं। मंद मंद हवा चल रही है। स्ट्रीट लाइट के दूधिया प्रकाश ने पूरी सड़क को नहला रखा है। सड़क के मध्य में एक डिवाइडर बना हुआ है जो सड़क को दाएं और बाएं भागों में बांट देता है। कुछ लोग इसी डिवाइडर पर बैठे हुए हैं और आपस में बातें कर रहे हैं। अरे मिश्रा जी, आप कहां रह गए थे महाराज? दूसरे ने चुटकी ली, लगता है कि सबसे तेज भागे हैं। सभी हंस पड़ते हैं और मिश्रा जी ने भी दांत बाहर निकाल दिए हैं। यहां कोई किसी की ऐसी बातों का बुरा नहीं मानता। मृत्यु का भय हास परिहास का रूप ले रहा है, जनमत बदल रहा है। सभी लोगों में एक तीव्र उत्तेजना है कि आज तो शहीद होने से बच ही गए। अब चाय और सिगरेट का दौर शुरू हो गया है। चाय की चुस्कियों के बीच सिगरेट के छल्ले उड़ाए जा रहे हैं और एक दूसरे से हंसी ठिठोली हो रही है। वहीं खाटू दादा धारी वाले कुत्ते को ढूंढ रहे हैं। यार बाला, तूने धारी वाला कुत्ता देखा है क्या? अच्छा वह, बालाजी हंस पड़े, क्या आज तुझसे टकरा गया है? हाँ यार, साला बहुत कमीना कुत्ता है। यह नहीं कि भौंक भौंक कर हमें बताए कि भूकंप आने वाला है, उल्टा यह तो ऐसे भागता है कि यमराज इसी के पीछे पड़े हुए हैं। खाटू भी कहते कहते हंस पड़े। उसकी यही आदत है। होगा वहीं चौधरी की दुकान के बराबर में, हमेशा वहीं बैठता है आकर। चौधरी के पराठों की दुकान के बराबर में बैठा हुआ धारी वाला कुत्ता खाटू को देखकर पूंछ हिलाने लगा। उसे पता था कि हमेशा की तरह आज भी एक लात खानी पड़ेगी। खाटू ने परंपरा के अनुसार उसे उसका पुरस्कार दिया और दोनों मित्र बातें करते हुए चल पड़े। कुछ ही देर में जगह जगह छोटी छोटी टोलियां बन जाती है। कुछ लोग सावधानी के तहत टुकड़ी बनाकर पास के विश्वविद्यालय कैंपस की ओर चल पड़े हैं। उन्हें डर है कि पहले हल्के झटके के बाद दूसरा बड़ा झटका आ सकता है। यद्यपि प्राय ये वे लोग हैं जो सावधानी के नैतिक बहाने से ज्यादा देर तक गप्पे लड़ाने का अवसर हासिल करना चाहते हैं। इन टुकड़ियों में एक टुकड़ी मारू और इसके मित्रों की भी है। मारू, बुच्ची बाबू, खाटू दादा, गोगा जी, बनारसी बाबू और बालाजी धीरे धीरे टहलते हुए आर्ट्स फैकल्टी की ओर चल पड़े हैं। लोग आपस में तरह तरह की बातें कर रहे हैं। भूकंप के झटके ने बहुतों के जख्मों को कुरेद दिया है। अभी तक कहीं कुछ नहीं हो पाया है। ऐसा तो नहीं कि एक रोज हम सब ऐसे ही चल जाएं। अरे नहीं शंकर भैया, घबराओ मत, ऐसा कुछ नहीं होगा।
हाँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे घर वालों को हमारी वजह से कम से कम कुछ खुशी तो मिल जाए, कभी तो हम इस लायक हो सकें। इन्हीं चिंताओं में डूबे दोनों मित्र कॉलोनी के गेट के सामने चाय के ठेले तक पहुंच चुके हैं। अरे अनिल, 2 चाय और एक ऑमलेट देना। यह लो 40 रुपये, 10 रुपये कल दे दूंगा। कुछ लोग अपने अपने मोबाइलों पर व्यस्त हैं। वे भूकंप का केंद्र जानने की कोशिश कर रहे हैं। घर वालों की सहानुभूति पाने के लिए कुछ लोगों ने रात में ही घर पर फोन लगाकर भूकंप की जानकारी के साथ साथ अपने सुरक्षित होने के बारे में बता दिया है। चाणक्य नीति कहती है, इससे उनके दाना पानी चलते रहने की संभावना बढ़ जाती है। लेकिन कुछ समझदार मजनू मिजाज लोगों ने इस घटना को एक अवसर की तरह ले लिया है और मौके का पूरा फायदा उठाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। इन महापुरुषों ने भारत सरकार से भी पहले कूड़े के ढेर से बिजली बनाने की कला सीख ली है। कॉलोनी के आसपास दिल्ली विश्वविद्यालय के कई प्रसिद्ध कॉलेज हैं। यहाँ के हॉस्टल्स में बहुत सी सुंदर सुंदर लड़कियां रहती हैं। जैसे दौलत राम एक गर्ल्स कॉलेज है और यहाँ की लड़कियों को कॉलोनी में दौलत राम की दौलत के रूप में जाना जाता है। ऐसे ही अन्य सभी कॉलेजों को भी उपनाम मिले हुए हैं, जैसे मिरांडा हाउस की लड़कियों के लिए मिरांडा के पटाखे। वैसे तो दिल्ली विश्वविद्यालय के सभी कॉलेजों में पूरे देश से एक से एक प्रतिभाशाली लड़कियां और लड़के आते हैं, पर कॉलोनी में यह मान्यता है कि SRCC के लोग तो पढ़ने के अलावा कुछ नहीं करते, अर्थात वे बोरिंग हो सकते हैं। इसलिए यहां की लड़कियों को SRCC की खुरचन कहा जाता है। हंसी मजाक तो चलता रहता है, पर सामान्यतः कॉलोनी के लोग असभ्य नहीं हैं और स्त्रियों समेत सभी का सम्मान करना जानते हैं। कॉलोनी से कुछ ही दूरी पर विजयनगर, हडसन लाइन, mukharji nagar, नेहरू विहार आदि भी हैं। यहां भी पढ़ने वाले लड़कों और लड़कियों की बड़ी संख्या रहती है। कन्याओं को प्रभावित करने के मामले में इनमें से कुछ लोगों की सफलता का औसत दूसरे अन्य लोगों से थोड़ा ज्यादा है। उन्होंने रात में ही फोन लगाकर अपनी अपनी गर्लफ्रेंड्स को भूकंप की जानकारी देने के साथ साथ उनकी सलामती की खबर ले ली है। उन्हें सावधान रहने की हिदायत भी दे दी है। अब भाई प्रेम है तो चिंता तो बनती है ना। भले ही पहले से ही पता है कि कुछ भी नहीं हुआ है, भगवान का शुक्रिया भी अदा कर दिया गया है। अब यह तो शुक्रिया कहने वाले ही जाने कि भूकंप के इस छोटे से झटके के लिए या अपने सपनों की रानी के सही सलामत बने रहने के लिए।
अभी आप सुन रहे थे एपिसोड 1 संजीव कुमार गंगवार द्वारा लिखी कहानी B15B Forth Floor मेरी यानी विकास विनीत झा की आवाज में। आगे की कहानी के लिए सुनते रहिए BuCaudio.